दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जिस अभिनेत्री की बात करने वाले हैं उसने अपने अभिनय करियर की शुरुआत तो साउथ की फिल्मों से किया था, लेकिन चंद फिल्मों के बाद जब उसने bollywood में एंट्री मारी तो वो अपने पहले ही फिल्म से दर्शकों के बीच लोकप्रिय हो गई। इतना ही नहीं, इसके बाद तो उसने कई bollywood फिल्मों में अभिनय किया और अपने शानदार अभिनय से दर्शकों को रोमांचित किया और उनका दिल जीता। लेकिन कुछ सालों बाद अचानक वो bollywood फिल्मों से दूर हो गईं। इतना ही नहीं, वो दो हज़ार सत्रह के बाद किसी भी फिल्म में दिखाई नहीं दी। अपने पहले bollywood फिल्म में मासूम से दिखने वाली उस अभिनेत्री का लुक अब पूरी तरह से बदल गया है। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं अपने हिंदी डेब्यू फिल्म Mohabbatein से सुर्खियां बटोरने वाली अदाकारा Preeti Jhangiani की। जी हाँ, और उन्होंने अपने अभिनय करियर में कई भाषाओं की फिल्मों में अभिनय किया है। काफी लंबे समय से फिल्मों से दूरी बनाने वाली प्रीति हाल ही में एक वेब सीरीज में दिखाई दी हैं। उनके लुक को देखकर दर्शक भी काफी हैरान हैं, क्योंकि दो दशकों के बाद भी उन्होंने अपने आप को पहले की ही तरह फिट रखा है। आज के इस वीडियो में हम आपको उनके शुरुआती जीवन, फिल्मी करियर और व्यक्तिगत जीवन के साथ साथ उनसे जुड़ी कुछ रोचक तथ्यों को बताएंगे, जिन्हें शायद ही आप जानते होंगे। इसलिए दोस्तों, जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखें। दोस्तों, उनका जन्म अठारह अगस्त साल उन्नीस सौ अस्सी को मुंबई, महाराष्ट्र में एक हिंदू परिवार में हुआ था। उन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई मुंबई के दो स्कूलों से पूरा किया, जी डी सोमानी मेमोरियल स्कूल और जोसेफ सेंट कॉन्वेंट स्कूल। उसके बाद उन्होंने आगे की पढ़ाई करने के लिए जय हिंद कॉलेज मुंबई में दाखिला लिया। वहीं से उन्होंने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया। हालांकि उनके ग्रेजुएशन करने के बारे में ऐसी भी खबरें हैं कि उन्होंने कॉलेज में दाखिला तो करवाया था, लेकिन ग्रेजुएशन पूरी करने से पहले ही पढ़ाई छोड़ दी। खैर, पढ़ाई पूरी करने के बाद उनका झुकाव फिल्मों की तरफ गया, लिहाजा उन्होंने फिल्मों में अभिनय करने का फैसला किया। हालांकि वो डायरेक्ट bollywood में एंट्री मारने वाली थीं, लेकिन वहां से उन्हें कोई ऑफर मिलता उससे पहले उन्हें साउथ फिल्म इंडस्ट्री में अभिनय करने का मौका मिल गया। इसलिए साल उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्होंने अपने अभिनय करियर की शुरुआत मलयालम भाषा की फिल्म मजाविल्लू से किया। इस फिल्म में उन्होंने शानदार अभिनय किया। उसके बाद वो उसी साल तमिल भाषा की फिल्म हेलो में नजर आईं। इतना ही नहीं, उन्होंने तेलुगु भाषा की फिल्म थम्मडू में भी अभिनय किया। एक ही साल में बैक टू बैक तीन अलग अलग भाषाओं की फिल्मों में अभिनय करके वो फिल्म इंडस्ट्री में थोड़ी बहुत लोकप्रिय हो गईं। और इसी तरह साउथ फिल्मों से अपने अभिनय करियर का खाता खोलने के बाद उन्होंने bollywood इंडस्ट्री में कदम रखा। साल दो हज़ार में आई आदित्य चोपड़ा की हिंदी भाषा की फिल्म Mohabbatein में उन्हें अभिनय करने का मौका मिला। इसको यश चोपड़ा द्वारा निर्मित किया गया था। इसमें मुख्य भूमिका में शाहरुख खान, अमिताभ बच्चन और ऐश्वर्या राय जैसे मशहूर कलाकार शामिल थे। इसके अलावा इसमें उदय चोपड़ा, जुगल हंसराज, जिम्मी शेरगिल, शमिता शेट्टी और अमरीश पुरी जैसे सहायक कलाकार भी शामिल थे। इसमें प्रीति ने किरण खन्ना की भूमिका निभाई थी। उनके द्वारा किए गए अभिनय को काफी सराहा गया था। इतना ही नहीं, उन्हें इस फिल्म में शानदार अभिनय करने के लिए पुरस्कृत भी किया गया। इस फिल्म के सभी कलाकारों ने शानदार अभिनय किया और दर्शकों द्वारा इस फिल्म को और इसके गानों को बहुत पसंद किया गया। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर आते ही धमाल मचा दिया। यह फिल्म एक सुपरहिट फिल्म घोषित किया गया। फिल्म ने भी कई अवार्ड जीते।
अपनी पहली ही bollywood फिल्म से वो दर्शकों के बीच लोकप्रिय हो गईं और इसीलिए इसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। इस फिल्म के बाद वो दोबारा साउथ की फिल्मों में काम करने लगीं, लेकिन उन्होंने bollywood को नहीं छोड़ा। साल दो हज़ार दो में आई हिंदी भाषा की फिल्म न तुम जानो न हम में एक बार फिर वो नजर आईं। इस फिल्म में उनका एक स्पेशल अपीयरेंस था, इसलिए उन्हें दर्शकों द्वारा अधिक नोटिस नहीं किया गया। खैर, उसी साल आई फिल्म आवारा पागल दीवाना में भी वो नजर आईं, जो उनकी तीसरी bollywood फिल्म थी। इस फिल्म को निर्देशक विक्रम भट्ट द्वारा निर्देशित किया गया था, जो कि एक एक्शन कॉमेडी फिल्म थी। इस फिल्म में मुख्य अभिनेता के रूप में सुनील शेट्टी, अक्षय कुमार और परेश रावल शामिल थे। इतना ही नहीं, सहायक भूमिका में जॉनी लीवर, आफ्ताब शिवदसानी, आरती चभारिया और अमृता अरोड़ा दिखाई दिए। प्रीति ने इसमें प्रीति आचार्य की भूमिका निभाई थी। फिल्म के गाने और कॉमेडी सीन्स को दर्शकों ने काफी पसंद किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होने के बाद हिट रही। इस फिल्म में लगभग सभी ने शानदार अभिनय किया और परेश रावल, अक्षय कुमार और साथ ही जॉनी लीवर के अभिनय को तो खूब सराहा गया। यहाँ तक कि परेश रावल को शानदार कॉमेडी करने के लिए पुरस्कृत भी किया गया। ऐसी शानदार फिल्मों में अभिनय करने के बाद उन्हें लगातार फिल्में मिलती गईं और उन्होंने बैक टू बैक कई सारे फिल्मों में अभिनय किया, जैसे वाह तेरा क्या कहना, अनर्थ, एल ओ सी कारगिल, सुख, चेहरा और चाहत एक नशा। धीरे धीरे उन्होंने काफी लोकप्रियता बटोरी और दर्शकों को अपने शानदार अभिनय से रोमांचित किया। इसके बाद वो साल दो हज़ार छह में आई फिल्म चांद के पार चलो में अभिनय करते हुए दिखाई दी। हालांकि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अधिक कमाई नहीं कर पाई, लेकिन इस फिल्म का गाना चांद के पार चलो और दीवाना पूछ लेगा दर्शकों को काफी पसंद आया। इस फिल्म में इनके अभिनय को काफी सराहा गया, इसलिए उन्हें आगे कई और फिल्मों में अभिनय करने का मौका मिला, जिसमें विक्टोरिया नंबर दो सौ तीन, the masterpiece और सही धंधे गलत बंदे जैसी फिल्में शामिल हैं। आपको बता दें कि फिल्म सही धंधे गलत बंदे में उन्होंने अभिनय तो किया ही था, साथ ही इस फिल्म को प्रोड्यूस भी किया था। इसके साथ ही इस फिल्म में उनके पति ने भी अभिनय किया था, लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल नहीं हुई। उन्होंने अपने फिल्मी करियर में बस एक ही फिल्म को प्रोड्यूस किया था और जो ये थी। साल दो हज़ार तेरह में आई फिल्म काश तुम होते उनकी आखिरी bollywood फिल्म थी, क्योंकि इस फिल्म के बाद वो किसी और हिंदी भाषा की फिल्म में नहीं दिखाई दी। लेकिन उन्होंने उसके बाद भी कई और फिल्मों में अभिनय किया, जिसमें कन्नड़, बंगाली, पंजाबी और राजस्थानी भाषा की फिल्में शामिल हैं। साल दो हज़ार सत्रह में आई राजस्थानी फिल्म तावड़ो the sunlight में उन्होंने मुख्य भूमिका किया। इस फिल्म में उन्हें बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड भी दिया गया। ये उनके अभिनय करियर की आखिरी फिल्म थी। इसके बाद वो दोबारा कभी फिल्मों में नजर नहीं आई, लेकिन करीब पाँच साल बाद उन्हें साल दो हज़ार तेईस में वेब सीरीज कफस में अभिनय करते हुए देखा गया। दोस्तों, उम्मीद है कि वो आने वाले समय में फिल्मों में वापसी करेंगी। साल दो हज़ार आठ में उन्होंने अभिनेता परवीन दबास से शादी कर लिया। उनके पति परवीन भी एक एक्टर हैं।
उन्होंने कई फिल्मों में शानदार अभिनय किया है, जैसे दिल लगी, मुस्कान, कुछ मीठा हो जाए, रागनी एम एम एस टू और खनचक्कर। उन्होंने अधिकतर हिंदी और इंग्लिश भाषाओं की फिल्मों में काम किया है। एक्टर के अलावा वो डायरेक्टर और मॉडल भी हैं। दोनों की मुलाकात एक फिल्म के सेट पर हुई थी। वहां से एक दूसरे से दोस्ती करने के बाद दोनों में प्यार बढ़ता गया और जब दोनों को लगा कि उस प्यार को कोई नाम दिया जाए तो फिर दोनों ने शादी कर लिया। प्रीति के दो बच्चे हैं। एक का नाम जयवीर दबास है, जिसका जन्म साल दो हज़ार ग्यारह में हुआ था, जबकि दूसरे बच्चे का नाम देव दबास है, जिसका जन्म साल दो हज़ार सोलह में हुआ था। फिलहाल उनके दोनों बेटे पढ़ाई कर रहे हैं। वहीं पर उनके पिता गोविंद झंगियानी भी एक अभिनेता थे, जबकि उनकी मां मनिका झंगियानी एक हाउसवाइफ थीं। वहीं पर उनकी बहन दीपा झंगियानी भी एक सेलिब्रिटी हैं, हालांकि वो अपनी बहन प्रीति की वजह से अधिक जानी जाती हैं। दोस्तों, उन्होंने फिल्मी दुनिया में बेहतरीन काम किया है। हालांकि वो बहुत पहले ही फिल्मी दुनिया से दूर हो गई थी, लेकिन जब वो वेब सीरीज में अभिनय करती हुई दिखाई दी तो उनके चाहने वालों को लगा कि शायद अब उन्होंने वापसी कर लिया है। हालांकि अभी तक वो किसी फिल्म में दिखाई नहीं दी हैं। अपने शानदार अभिनय से अभी तक उन्होंने दर्शकों को काफी रोमांचित किया है। बहरहाल तिरतालीस साल की उम्र में भी प्रीति काफी खूबसूरत और फिट हैं। उम्मीद है कि वो जल्द ही किसी फिल्म में नजर आएंगी और अपने चाहने वालों को एक बार फिर एंटरटेन करेंगी। हम उनकी अच्छी सेहत की कामना करते हैं और आशा करते हैं कि उनकी ये जीवनी आपको पसंद आई होगी। अगर आप उनकी अदाकारी और उन्हें पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और ऐसी अनसुनी जीवनी के बारे में जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।